साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? Competition Community के ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार पुनः स्वागत है। साथियों, हमने इसके पहले की क्लास जो हुई उसमें हमने देखा था राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग तथा साथ में मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में भी हमने चर्चा करी थी, हमने विस्तार से पढ़ा था। और हम आज उसी के एमसीक्यू के तहत देखेंगे कि आयोग से लेकर के, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से लेकर के कैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का आयाम क्या होता है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और आप इससे ये भी तय कर पाएंगे कि आपने जो पढ़ा वो आपको कितना चीज़ें याद हैं, कि आपको कितने कॉन्सेप्ट समझ में आए हैं। आइए आज हम एमसीक्यू के तहत इन्हीं सब चीज़ों के बारे में एनालिसिस करेंगे। अब आप आज देखें पहला प्रश्न और हम प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। आप कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइए साथियों, और हमारे साथ आप भी क्वेश्चन सॉल्व करें। आइए अब हम आज का पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ देखें, राष्ट्रीय एवं मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग महत्वपूर्ण एवं आपके एग्जाम के लिए जो संभावित हैं, कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। आइए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को भारतीय संविधान में कहाँ वर्णन किया गया है? भारतीय संविधान में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का वर्णन कहाँ है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। आपके ऑप्शन ए में है भाग 16 के अनुच्छेद 338, बी में कहता है भाग 15 के अनुच्छेद 340, सी में कहता है भाग 16 के अनुच्छेद 338 का, और कहता है डी में भाग 16 के अनुच्छेद 338 घा में। साथियों, जब हमने पढ़ा था आयोग, उस समय हमने चर्चा करी थी कि जो इसका संवैधानिक प्रावधान है ये एक प्रकार का संवैधानिक निकाय है और इसका संविधान में कहाँ वर्णन है, तो इसका भारतीय संविधान के भाग 16 के अनुच्छेद 338 का सब आर्टिकल खा, जिसको बी कहते हैं, उसमें इसका वर्णन किया गया है, इसका राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू कहता क्या है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग कैसा आयोग है? कहता है सांविधिक निकाय, बी में कहता है संवैधानिक निकाय, सी में कहता है गैर संवैधानिक निकाय और डी में कहता है इनमें से कोई नहीं। साथियों, आप जानते हैं कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक प्रकार का संवैधानिक निकाय है और ये संवैधानिक निकाय कब बना, तो ये 102वां जो संविधान संशोधन हुआ उसके तहत 2018 का जो संशोधन हुआ 102वां भारतीय संविधान में, उसके तहत इसे संवैधानिक निकाय बनाया गया, संवैधानिक निकाय का दर्जा दिया गया। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना कैसी है? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना क्या है?
कहता है ऑप्शन ए में कि एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष व पाँच अन्य सदस्य। बी में कहता है कि एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और एक अन्य सदस्य है और सी में कहता है कि एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, तीन अन्य सदस्य हैं और डी में कहता है कि एक अध्यक्ष, दो उपाध्यक्ष और तीन अन्य सदस्य हैं। साथियों, जब हमने आयोग पढ़ा, जब हमने राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग पढ़ा, उस समय हमने क्या चर्चा करी थी कि जो इसकी संरचना है, जो हमारे राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना है, वो पाँच सदस्यीय है और पाँच सदस्यीय में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन अन्य सदस्य होते हैं। इस प्रकार ये पाँच सदस्यीय और बहुसदस्यीय निकाय है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन सी। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग किस मंत्रालय के अधीन है। इसके नोडल मंत्रालय के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए ऑप्शन देखें। ए में कहता है सामाजिक न्याय सशक्तिकरण मंत्रालय, सशक्तिकरण मंत्रालय। बी में कहता है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, सी में कहता है सांख्यिकी मंत्रालय और डी में कहता है गृह मंत्रालय। साथियों, जो इसका सही जवाब है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन ए, सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण मंत्रालय इसके नोडल मंत्रालय के रूप में कार्य करता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की। अब हम बढ़ें अगले प्रश्न की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। कहता है कि 102 जो संविधान संशोधन हुआ वो किस अध, जो अधिनियम का बिल क्रमांक कौन सा था। ऐसे क्वेश्चन आपकी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कई बार, इसलिए आप याद रखें कि वो बिल क्रमांक कौन सा था जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित अधिनियम लाया गया संशोधन का 102वां। तो उसके बिल क्रमांक के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। ए में कहता है 123वां, बी में कहता है 121वां, सी में कहता है 122वां और डी में कहता है 124वां। साथियों, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन ए सही होगा। 123वां जो क्रम था वो किसका था? 102वां संविधान संशोधन अधिनियम का जो बिल लाया गया था पिछड़ा वर्ग आयोग से। अब हम देखते हैं अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर छह, क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है कि सन 1950 में पिछड़ा वर्ग आयोग किसकी अध्यक्षता में गठित किया गया था? तो आप जानते हैं, आइए हम ऑप्शन देखें और फिर उसका सही उत्तर बताएँगे। बीपी मंडल, बी में कहता है काका कालेलकर और सी में कहता है इंदिरा साहनी और डी में कहता है इनमें से कोई नहीं। साथियों, जो इसका सही उत्तर होगा, जो इसका राइट आंसर होगा वो काका कालेलकर होगा। और आप जानते हैं कि इसका गठन 1950 में हुआ और 53 के आसपास इसकी रिपोर्ट आई थी। बीपी मंडल भी हमारे पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित ही आयोग था। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
देखें प्रश्न नंबर सेवन कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसे देता है, अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसे सौंपता है? तो आइए देखते हैं। आपके ऑप्शन ए में कहता है राष्ट्रपति, बी में कहता है केंद्र सरकार और सी में कहता है जनजातीय कल्याण मंत्रालय और डी में कहता है गृह मंत्रालय। साथियों, ये अपनी रिपोर्ट किसे देता है? तो ये अपनी रिपोर्ट देता है राष्ट्रपति जी को, अपनी रिपोर्ट, वार्षिक रिपोर्ट, वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर एट है। ये कहता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष को किसके समान दर्जा दिया गया है? इसको किसके समान दर्जा दिया गया है? किसको? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष को। आपके ऑप्शन ए में है केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, बी में कहता है केंद्रीय राज्य मंत्री और सी में कहता है राज्य कैबिनेट मंत्री और डी में कहता है भारत सरकार सचिव। साथियों, जो इसका सही उत्तर होगा, जो इसका राइट आंसर होगा, वो ऑप्शन ए होगा, क्योंकि जब हमने पढ़ा था उस समय हमने चर्चा की थी कि जो अध्यक्ष होते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के, उनका जो दर्जा होता है वो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के समान होता है। और सॉरी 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 ये यहाँ उपाध्यक्ष के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन बी, क्योंकि ये जो होता है केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, ये अध्यक्ष का होता है, ये अध्यक्ष का होता है। जो वहाँ का अध्यक्ष होगा आयोग का, उसका क्या होगा, दर्जा जो होगा वो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के समान। आपके यहाँ उपाध्यक्ष के बारे में पूछा गया है तो आपको उपाध्यक्ष के बारे में बताना है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा, क्योंकि उसको केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है। बाकी जो अन्य सदस्य होते हैं उनको भारत सरकार सचिव के समान दर्जा प्राप्त होता है, जो अन्य तीन सदस्य होते हैं। तो साथियों, यहाँ आपसे पूछ रहा है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष को किसके समान दर्जा दिया गया है, तो उपाध्यक्ष को केंद्रीय राज्य मंत्री के समान दर्जा दिया गया है, इसलिए ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। और हमने इसके साथ क्या समझा कि जो अध्यक्ष है उसको केंद्रीय कैबिनेट मंत्री और जो सदस्य हैं, जो सदस्य हैं उनको भारत सरकार सचिव के समान दर्जा प्राप्त है। बाकी अगर हम थोड़ा और एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में चर्चा करें तो इसके जो वेतन भत्ते हैं, चाहे अध्यक्ष चाहे उपाध्यक्ष चाहे सदस्य हों, उनका किसके समान होता है, भारत सरकार के सचिव के समान होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को पुनः कितनी बार नियुक्त किया जा सकता है। ये एक साधारण सा प्रश्न है, आप इसका उत्तर बहुत आसानी से दे पाएंगे।
ए में कहता है केवल एक बार, बी में कहता है केवल दो बार, सी में कहता है केवल तीन बार और डी में कहता है चार बार। साथियों, जो इसका सही आंसर है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन बी, क्योंकि दो बार ही इनके नियुक्ति का प्रावधान है। हालांकि ये पुनर्नियुक्त हो सकते हैं, लेकिन दो बार से ज़्यादा के लिए नहीं हो सकते, चाहे अध्यक्ष चाहे उपाध्यक्ष या सदस्य हो। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर टेन, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है? मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया? पिछड़ा वर्ग आयोग का जो मध्य प्रदेश में है उसका गठन कब किया गया? आपके ऑप्शन ए में है 8 मार्च 1993, आपके ऑप्शन बी में है 8 मार्च 1992, सी में कहता है 13 मार्च 1993 और 14 में कहता है, वो सॉरी डी में कहता है 14 मार्च 1993। आपका ऑप्शन जो सी है वो सही उत्तर होगा, क्योंकि 13 मार्च 1993 में क्या हुआ, मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 11 कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष के बारे में आपसे पूछ रहा है। आपके ऑप्शन ए में है आर्यन प्रसाद, बी में है एच एल दत्तू और सी में कहता है बीपी मंडल और डी में कहता है डॉक्टर भगवान लाल साहनी। आपसे यहाँ क्या पूछ रहा है? वर्तमान अध्यक्ष के बारे में आपसे पूछ रहा है और उसका सही आंसर होगा option D, doctor Bhagwan Lal Sahni ji इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। अगर हम इनकी नियुक्ति की बात करें तो 2016 के आसपास इनकी नियुक्ति हुई है, 2016। और अगर अदर थोड़ा फैक्ट की बात करें, एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करें तो आर्यन प्रसाद जी जो थे, आर्यन प्रसाद जी थे, ये प्रथम ये प्रथम अध्यक्ष थे किसके? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के, और इनका कार्यकाल था 1993 से 96 के आसपास का। तो अब हमने देखा, आपसे यहाँ क्वेश्चन वर्तमान अध्यक्ष के बारे में पूछा और हमने वर्तमान और प्रथम अध्यक्ष के बारे में चर्चा कर ली। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number twelve, question number बारह कहता है कि मंडल आयोग ने सरकारी सेवाओं में अति पिछड़ों के लिए, अति पिछड़ों के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण देने की बात कही? कितने प्रतिशत आरक्षण की बात किसने कहा? क्वेश्चन पूछ रहा है कि बीपी मंडल जो आयोग गठित हुआ उसका कितने प्रतिशत पिछड़े वर्गों को आरक्षण की उसने बात की थी। आपके ऑप्शन ए में है 23 परसेंट, बी में कहता है 27 प्रतिशत और सी में कहता है 29 प्रतिशत और डी में कहता है 33 परसेंट। साथियों, जो इसका सही आंसर है, जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन बी होगा, क्योंकि बीपी मंडल का जो आयोग गठित हुआ उनकी अध्यक्षता में उन्होंने ये सिफारिश की कि जो अति पिछड़े हैं उनके लिए 27 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान होना चाहिए। आइए आगे बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि इनमें से कौन राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे? इनमें ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कभी भी नहीं रहे हैं?
नहीं रहे हैं, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। आपके ऑप्शन में क्या है, आइए देखते हैं। आपके ऑप्शन ए में है आर्यन प्रसाद, बी में है VP L Yadav, B L Yadav है, सी में है एस रत्नावेल पंडियन और डी में है नरेंद्र मरावी। साथियों, इसका जो सही आंसर है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि ये कभी भी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे। बाकी ये जो हैं ये कभी ना कभी अध्यक्ष रह चुके हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के। आइए आगे बढ़ें, अगले प्रश्न की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है कि मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। ए में कहता है नरेंद्र मरावी, बी में कहता है नरेंद्र कुमार जैन, सी में कहता है गौरी शंकर विसेन और डी में कहता है एम एन राव। जो इसका सही आंसर है, जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, गौरी शंकर बिसेन जी को अभी हाल ही में क्या बनाया गया है? मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कथन वाले क्वेश्चन, कथन वाले क्वेश्चन आप देखें और इनकी भी प्रैक्टिस करते चलें साथ साथ में, क्योंकि आयोग अब कथन को भी लेके क्वेश्चन पूछता आ रहा है। तो हम देखते हैं कथन पहला क्या है। आयोग के अध्यक्ष को केंद्रीय कैबिनेट मंत्री व उपाध्यक्ष को केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त है और ये हमने अभी अभी इसके बारे में चर्चा की है, तो मतलब ये कथन पहला सही है। कथन दूसरा कहता है कि आयोग के सभी सदस्यों के वेतन भत्ते भारत सरकार के सचिव के समान होंगे। इसके बारे में भी हमने चर्चा की है, जब क्लास में पढ़ा था तब भी की है और अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी इसके बारे में चर्चा की। इसका मतलब जब ये दोनों कथन सही हैं तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि ये यही कह रहा है कि ये दोनों कथन सही हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और क्वेश्चन नंबर सोलह। प्रश्न नंबर सोलह कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर वही कथन वाले क्वेश्चन, कथन वाले क्वेश्चन लाने का आशय साथियों ये है कि इससे आपको क्वेश्चन के साथ साथ बहुत अदर जानकारियां भी, एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानने को मिल जाते हैं तथा साथ में ऐसी प्रैक्टिस एग्जाम में अगर कथन आए तो हमारी पहले से रहनी चाहिए, तैयारी हमारी पहले से उस प्रकार की होनी चाहिए। आशय कथन वाले क्वेश्चन लाने का ये है। बहरहाल आइए देखते हैं कथन ए क्या कहता है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा 13 मार्च 1993 को राज्य स्तरीय मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया। दूसरे में कहता है कि अधिसूचना मध्य प्रदेश राज्य पत्र में दिनांक 15 मार्च 1993 को हुई। तो साथियों ये दोनों कथन सही हैं और आपसे सत्य कथन बताइए, सत्य कथन के बारे में पूछ रहा है तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि ये कह रहा है कि ये दोनों कथन सही हैं। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर सत्रह।
Question number seventeen, question number seventeen क्या कहता है, आइए हम देखते हैं। कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को संबंधित राज्य के राज्यपाल को किस अनुच्छेद के तहत प्रेषित करता है? वो कौन सा आर्टिकल है जिसके तहत क्या करता है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को संबंधित राज्य के राज्यपाल को प्रेषित करता है। तो उसको प्रेषित करने का काम किसका है, अनुच्छेद 338 का जो आर्टिकल बी है उसका सेवन, इसके तहत क्या करता है आयोग, अगला राज्य के राज्यपाल को संबंधित रिपोर्ट भेजता है और फिर राज्यपाल जी क्या करते हैं, उसे वहां रखवाते हैं अपने संबंधित विधानमंडल के सदन में। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 18 कहता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा कब प्रदान किया गया? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया? आपके ऑप्शन ए में है 11 अगस्त 2018, बी में है 14 अगस्त 2019 और सी में कहता है 11 दिसंबर 2018 और डी में कहता है 15 दिसंबर 2018। जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए, क्योंकि 11 अगस्त 2018 को ही राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया, संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 19, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को इनमें से कौन सी शक्ति प्राप्त नहीं है? इनमें से जो बातें कही गई हैं इनमें कौन सी शक्ति आयोग को प्राप्त नहीं है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को प्राप्त नहीं है, उसी के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। क्या कह रहा है कथन, आइए देखते हैं कौन सा नहीं है के बारे में पूछ रहा है। कहता है कि किसी दस्तावेज को प्रकट व पेश करने की अपेक्षा करना बिल्कुल कर सकता है आयोग, सिविल न्यायालय की शक्ति प्राप्त होने के तहत वो ये काम कर सकता है। शपथ पत्रों पर साक्ष्य ग्रहण करना ये भी कर सकता है। और सी में कहता है पिछड़े वर्गों के खिलाफ अत्याचार का दोषी पाए जाने पर सजा देना। साथियों ये इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि आयोग को सजा देने का अधिकार नहीं है, सजा देने का प्रावधान नहीं है। तो इस तरह जो इसका सही उत्तर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन सी। डी में कहता है किसी भी व्यक्ति को समन जारी करना, बिल्कुल समन जारी करके पूछताछ आयोग कर सकता है, इसकी शक्ति आयोग को प्राप्त है। तो ये तीनों काम आयोग कर सकता है, चाहे कथन ए ऑप्शन ए में देखें, बी में देखें और डी में। जो ऑप्शन सी है दंड देने का अधिकार अत्याचार होने पर, इसका अधिकार आयोग को नहीं है और यहाँ वही पूछा गया है आपसे। तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहता है कि रोहिणी आयोग किससे संबंधित है? हमने चर्चा करी है क्लास में, आइए आप यहाँ बताएं। रोहिणी आयोग एसटी आयोग से संबंधित है, एससी आयोग से संबंधित है, ओबीसी आयोग से संबंधित है और डी कहता है इनमें से कोई नहीं। साथियों ये ओबीसी आयोग से संबंधित है रोहिणी आयोग, और इसके अगर गठन की बात करें रोहिणी आयोग के, तो ये अक्टूबर 2017 के आसपास इसका गठन हुआ और इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि जो भी ओबीसी वर्ग में विषम जातियां हैं उनका परीक्षण करके, ताकि सरकार द्वारा हमारे ओबीसी वर्ग को चाहे नौकरी में हो चाहे एजुकेशन में हो आरक्षण प्रदान किया जा सके। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि रोहिणी आयोग किससे संबंधित है, तो आप बताएंगे कि ओबीसी से संबंधित आयोग है, ये ओबीसी वर्ग से संबंधित आयोग है। तो साथियों, अभी हमने पहले क्लास में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग तथा मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में क्लास में चर्चा करी, उसको विस्तार से पढ़ा। फिर हमने एमसीक्यू के तहत क्वेश्चन देखे कि आयोग से लेकर के कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, क्वेश्चन पूछने का आयाम क्या रहता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज का जो ये क्वेश्चन सेशन रहा होगा, क्वेश्चन आंसर सेशन, वो आपके लिए आपकी तैयारी में फायदेमंद साबित होगा। आप जुड़े रहें Competition Community के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले नेक्स्ट टॉपिक के साथ, अगले नेक्स्ट आयोग के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।